जियो फाइबर में काम करता हूँ, मुझे 6 मन्द हो गए, फाइबर में इलिजिबिलिटी जो है 12 तक का है, 12 के बाद वो जोइन कर सकता है, और फिर ग्रेजुएशन वाले भी, और आइटी आई किया है उन्होंने वो लोग भी ले सकते हैं, और जिन्होंने डिपलोमा किया है वो लोग भी ले सकते, हाँ फ्रेशल लोगों कोई पर्फोरिशन बम भी आपउशनेटी रहती है, पता ही नहीं है कि हम लोग अपलाय कहां से करें है सबस्क्राइब टीजे जॉबनाव247.com को और बेल आइकन को दबाए लेटिस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो आज की वीडियो बहुत ज़ादा इंट्रस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो मेरे साथ हैं राहूल जो कि GEO Fiverr में काम करते हैं और इनके interview के through में आपको बताऊंगी कि अगर आप अपना career GEO Fiverr में बनाना चाहते हैं या GEO में बनाना चाहते हैं तो किस तरीके से बना सकते हैं कौन-कौन सी job opportunities यहाँ पर regular basis पर आती है क्या eligibility criteria होता है exactly आपको apply कैसे करना है इंटर्व्यूज में किस तरीके के questions पूछे जाते हैं आज राहूल के interview के through में आपको बताऊंगी लेकिन दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप से कहना चाहूंगी अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजे मेरे साथ काफी सारे लोग जुड़ चुके हैं लगवक एक लाग से जादा लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं तो सबसे पहरा कॉशन मेरा आपसे रहेगा कि जैसे कोई candidate है जिसको अपना करियर जीयो में बनाना है तो क्या eligibility criteria है मतलब उसको कितना पढ़ा लेका होना ज़रूरी है जीयो फाइबर में eligibility जो है 12 तक का है 12 के बाद वो join कर सकता है 12 वाले भी लोग ले सकते हैं और फिर graduation वाले भी और ITI किया है उन्होंने वो लोग भी ले सकते हैं और जिन्होंने डिप्लोमा किया है वो लोग भी ले सकते हैं आच्छा तो क्या-क्या काम करना होता है मतलब कौन-कौन सी post पर यहां पर vacancies आती है post का देखी एक salesman का होता है और दुसरा होता है technical का तो sales का job जो 12 pass भी कर सकता है और graduation pass वाला भी बंदा कर सकता है आच्छा तो sales में क्या sales करना होता है क्या product रहते हैं sales में जैसे कि geofiber internet tv channels और इसे इसे रिलेटेड है internet से और tv channel से और landline number उसमें प्रवाइड होता है और हां यह सारे चीशे प्रवाइड होता है जीओ फाइबर में जो प्रवाइड होता है टेकनिकल वाली जो जॉब्स होती है उसमें क्या काम करना होता है जिसने ITI करके रखा है ने 12 के बाद या जो इसको basic knowledge है electronic का तो जैसे कि salesman booking का काम करते हैं डूर तूर जाके वो लोग customer को बताते हैं service के बारे में तो जब वो लोग satisfy हो जाते हैं कि हमें service चाहिए तो टेकनिकल वाले क्या करते हैं booking आने के बाद जाके घर पर उनके setup box और router installation करते हैं तो अभी आपको किकने दिन हो गए हैं जीओ म मुझे six month हो गए six month हो गए हां तो आप कौन सी location में काम करते हैं मेरा Mumbai location है तो अगर जैसे किसी को अपना career बनाना हो जीओ में तो अपलाई कैसे करें क्या process है online apply करना होता है या offline apply करना होता है क्या तरीका है आप हमें बताए है apply करने का तरीका यह है कि उनको जीओ करियर करक तो आप जीओ का उससे वह apply कर सकते है और उसके बाद नहीं तो अपने नियरबाई जीओ सेंटर जाके वह अपलाई कर सकते हैं जो अनको पहले जीओ करियर में apply करना रहता है क्यों क्या होता है कि बहुत लोगों को पता ही नहीं है Jio Center है कहां पे तो आप्लिकेशन के लेकिन क्या है वहां से call कभी-कभी आता है, कुछ लोगों को आता है और कुछ लोगों को नहीं आता है और उनको nearby का office पता ही नहीं है कि हम लोग apply कहां से करें, मतलब apply कहां पे करें, कौन से office में जाएं उन लोग apply कर देते हैं online और wait करते रहते हैं कि हम लोग को request आएगा या call आएगा वहां से, लेकिन बहुत लोगों को call आता है और बहुत लोगों call नहीं जाता है तो candidate जो होते हैं वो लोग एक महिना, दो महिना, छे, छे महिना तक wait करते हैं कि हमें अभी तक आया नहीं reply वहां से तो मैं कहना चाहूँगा कि जो भी apply कर रहे हैं, जियो करीयर के थुरू, तो एक बार उन लोगों को जियो center जाके आना चाहिए अब जी एक लिकेशन पर लोगों को पता भी नहीं रहता है कि उNकी नियरवाइग जीव ऑपर है हा बिल्कूल तो उनको मैं बूलना चाहूंगा उनका जो माईजीओ अब्लिकेशन है जीओ का उसके थूरू वह जा सर्च करके देख सकते हैं उनको आप उस अप्लिकेशन का लिंक मुझे सेंड कर सकते हो जो करीर डिफ्रेंट टेप ठीके अचा फो जॉप के लिए उनली और यह माईजीर अप्लिकेशन है वहां से सर्विसेज ज क्लbbe था जैसे कि किसी को अपने नियर भाय का सर robi सेंडेर छुड़ना है ठीक है ऑल शक्र सकते अपने और जो हमने जर सकते अचे चले हैं तो हम देटा कितना प्लेवल है 1990 रिशच कौंच chem backpack वो सारा information माई जियो में शो होता है तो आप मुझे माई जियो करियर का जो एप है ना वो सेंड कर दे ना ताकि मैं लोगों को लिंक दे दू नीचे डिस्क्रिप्शन में आपने भी इसे application से apply किया था मैंने apply किया था जियो करियर के थुरू बट क्या हो गया कि वहां से कुछ response नहीं आया है तो मैंने अपना application है अपना job application वहां से मैंने apply करके रखा था एक बार बहुत लोगों कॉल आता है और बहुत लोगों कॉल नहीं आता है क्योंकि मेरे सारे जो subscriber है ना मेरा यूटूब चैनल है तो मेरा जो मेरे बहुत सारे subscriber लोग है तो उनको job मिल जाता है जियो करियर के थुरू तो लोग मुझे call करते बताते कि सर मुझे call आया था तो उनके जो doubts होते हो मैं clear कर देता हूं तो राहूल मैं आपसे यह भी पूछना चाहूंगी जैसे कि कोई direct पहले तो online apply करता है फिर वहां पर जाग करके visit करता है तो इंटर्व्यू में किस तरीके का इंटर्व्यू होता है क्या-क्या round होते हैं इंटर्व्यू में कितने इंटर्व्यू देने पड़ते हैं इंटर्व्यू में में इंटर्व्यू में क्या होता है कि एक HR इंटर्व्यू लेते हैं उसके बाद जो सर होते हैं जो हैं जो हैंडल करते हैं लोगों को वह एक बार इंटर्व्यू लेते मतलब दो राउंड होता है दो राउंड होता है तो आप बेसिकली टेक्निकल लाइन में हो राइन ना नहीं नहीं में सेल्स में हो तो क्या कॉश्चिन पूछे गएते हैं आप से इंटर्विव में कुछ शेर करना चाहेंगे मुझे पूछा तर olması मतलब कि मैंने पहले कभी जॉब किया है या नहीं किया है जॉब मैंने किया है तो लोग सेल्स में नहीं होते हैं तो ठाथ छों को जोन और उसके बाद एक्से फॉड़ा भालद सक्याहिए चाहिए हाँ तो बीफ भी नोलेज होना चाहिए उनको सेल्स का और जियो फाइबर क्या है प्रोड़क्त क्या है उनके वारे में तोड़ी नॉलेज रहे कि तो फिर बढ़िया रहेगा उनके लिए ताकि इंटर्वी में जो भी पूछे सवाल तो प्रॉपर वो गाइड कर सके बता सके तो नॉर्मल बेसिक कॉश्चिंज पूछे ज जैसे कि हमारा सिम काड़ हम लोग यूज करते है ना जियो का सिम कार्ट तो इसमें वर्क होता है कि जो लोग ऑनलाइन रिक्वेस्ट करते हैं मनर्प के लिए पोर्ट के लिए और जिनको न्यू सिम काड़ चाहिए रहता है तो वो लोग मतलब यह डिपार्टमेंट कर भी जला सहल है एक तो दुटल ओख यह सकते हैं है तो उनिफ़र बहरा उसके पैस के यह पंगे फ्री में मिलक्त बड़ मुझे से टीशैत मिला यह मंत में बहुंत तो थेंकिए सो मच राहूल आपने बहुत सारी इंफोर्मेशन दी मैं एक बार फिर से लोगों को बताना चाहूंगी कि राहूल जो है जीओ फाइवर में काम करते हैं और इन्होंने अपना एक्सपिरियंस जो है आप सभी के सामने शेयर किया अगर आप भी अपना करियर रहूल हमें देंगे हैना रहूल आप मुझे बताते ना जो जीओ करियर लिंक में आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देती हूं प्लस आपको जो आपके नियरबाइ एरिया पॉइंट है वहां पर जाना होगा और वहां पर जाकर के भी आपको एक बार अपलाए करना ह तो guys I hope आपको यहां पर सारी information मिली होगी और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो आप इसे like कीजे और इसी तरीके की वीडियो के लिए आप चैनल को subscribe कीजे मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में तब तक के लिए thank you so much and bye bye